दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक famous Indian writer, poet, dramatist Shri Aurobindo की लाइफ को डिस्कस करेंगे, जिनको अरविंद घोष के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने कैसे पढ़ाई की, कौन से स्पिरिचुअल वर्क्स को इन्होंने ट्रांसलेट किया और साथ के साथ इन्होंने कौन-कौन से जर्नल शुरू किए थे, किसमें एडिटिंग का काम किया था। काफी सारे फैक्ट्स हैं इनके, इनकी लाइफ के जानने लायक। चलिए इस वीडियो में हम लोग सब कुछ डिस्कस करेंगे। मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
इनका जन्म हुआ था 15 अगस्त 1872 में और डेथ हुई थी दिसंबर फिफ्थ 1950 में। ये वो पहले इंडियन थे जिन्होंने लिटरेचर को इंग्लिश में लिखना शुरू किया था। ज़्यादातर जो इनकी राइटिंग्स आपको मिलेगी वो इंडियन स्क्रिप्चर्स के ट्रांसलेशंस पर मिलेगी, योगा सिस्टम पर मिलेगी और जो फिलोसफी इन्होंने इंट्रोड्यूस की थी उस पर मिलेगी। इनको एक और नाम से जाना जाता है सेंट ऑफ पांडिचेरी। इन्होंने एक आश्रम भी शुरू किया था, श्री अरबिंदो आश्रम, पांडिचेरी में ही। एक फ्रेंच लेडी थी मैडम मीरा अल्फासा रिचर्ड, उनके साथ मिलकर, जिनको इन्होंने एक नाम भी दिया था the mother, और उस लेडी ने भी इनको अपना गुरु मान लिया था। 15 अगस्त 1914 में दोनों ने मिलकर एक मंथली जर्नल को शुरू किया था, पब्लिकेशन ऑफ आर्या। देखो, इनके फादर जो थे एक सर्जन थे, जो ऐसा मानते थे कि इनको इंग्लिश एजुकेशन मिलनी चाहिए, इसलिए उन्होंने इनको दार्जिलिंग के एक इंग्लिश स्पीकिंग बोर्डिंग स्कूल में भेज दिया। दार्जिलिंग उस टाइम पर एक सेंटर था ब्रिटिश इंडिया का, जहां पर आयरिश नन्स मिलकर उस स्कूल को चलाती थी। वहां पर जाने के बाद पहली बार इनको क्रिश्चियन रिलीजियस टीचिंग्स के बारे में पता चला, साथ ही साथ सिंबलिज्म के बारे में भी पता चला। सात साल की एज में इनको और इनके दो बड़े भाइयों को इंग्लैंड पढ़ने के लिए भेज दिया, जहां पर ये अगले चौदह सालों तक रहे। वहां पर इन्होंने सेंट पॉल स्कूल से पढ़ाई की, किंग्स कॉलेज से पढ़ाई की। उसके बाद 1890 में जो टफ कंपटीशन होता था उस टाइम का इंडियन सिविल सर्विसेज, उसका एग्जाम पास कर लिया। लेकिन सर्विस में ये इस वजह से नहीं जा पाए क्योंकि दो साल का प्रोविजन होता था, वो ये फेल कर गए। उस वक्त 1893 में बड़ौदा के एक महाराज थे गायकवाड़, उनको इन्होंने ज्वाइन कर लिया और लगभग तेरह सालों तक वहीं पर रहे, 1893 से 1906 तक। ये वो साल थे जब इन्होंने सेल्फ कल्चर, लिटरेरी एक्टिविटीज, इन सब के बारे में प्रिपरेशन की जो आगे के इनके वर्क्स में दिखाई देने वाली थी। देखो दोस्तों, 1902 से 1910 तक इन्होंने फ्रीडम मूवमेंट्स में भी पार्टिसिपेट किया। ब्रिटिश राज को भगाने का जो फ्रीडम मूवमेंट्स हो रहे थे उस टाइम पर, उसमें भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया। लेकिन मई फोर्थ 1908 में ये अरेस्ट हो गए थे अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस में। अब इन्होंने किन किन वीकली जर्नल्स को एडिट किया था दोस्तों? कर्मयोगिन एक बंगाली वीकली जर्नल था, धर्म, और एक इंग्लिश डेली जर्नल था वंदे मातरम, उसको भी। 1910 तक, 1910 तक इन्होंने खुद को पॉलिटिक्स से बिल्कुल अलग कर दिया था और खुद को योगा को समर्पित कर दिया था और स्पिरिचुअल वर्क्स को पढ़ने लगे थे, क्योंकि इनकी जो मदर थी वो स्पिरिचुअलिटी में बहुत मानती थी।
इन्होंने ग्रीक, लैटिन के साथ साथ संस्कृत लिटरेचर भी पढ़ा। ब्लैंक वर्ड्स के तो उस टाइम पर मास्टर थे दोस्तों। इनकी पोएट्री फ़ेमस इसलिए है क्योंकि इनकी पोएट्री में स्पिरिचुअलिटी ज़्यादा होती थी और पाँच चीज़ों पर ये मानते थे, ट्रुथ, ब्यूटी, डिलाइट, लाइफ और स्पिरिट। इनके हिसाब से पोएट्री जो है वो एक्सप्रेशन होती है इन पाँच एक्सटर्नल पावर्स की। इनके अर्ली वर्क्स में आपको लव जो है पैशन, पावर और पर्ल्स की तरह दिखाई देगा। इनकी मेमोरेबल पोएम्स के नाम बता देता हूँ। Songs to Myrtilla, Python, the lover's complaint, O Koel O Koel, love in sorrow, Bankim Chandra Chatterjee, Gauthi, Madhusudan Dutt, since I have seen your face और इनकी कुछ सोनेट्स भी थी। तो ये अर्ली पोएम्स थी इनकी। इन्होंने एक नई वैदिक और उपनिषदिक एज शुरू की थी दोस्तों पोएट्री के अंदर। लगभग 103 सोनेट्स प्रोड्यूस की थी दोस्तों। ये बहुत बड़ा नंबर है और शेक्सपियरियन मॉडल को फॉलो किया है इसको प्रोड्यूस करने में 103 सोनेट्स को। ब्लैंक वर्ड्स का यूज करते थे। इनकी आयम्बिक ब्लैंक वर्ड्स जो है वो एकदम मिल्टोनिक ब्लैंक वर्ड्स जैसी है। और इनकी एक फेमस सोनेट है the pilgrim of the night. दोस्तों ये पोएम एक परफेक्ट एग्जाम्पल है शेक्सपियरियन सोनेट का। इसके अंदर A B A B C D C D E F E F G G ऐसी राइम स्कीम को फॉलो किया हुआ है, इसलिए हम इसको एक परफेक्ट एग्जाम्पल कहते हैं शेक्सपियरियन सोनेट का। इनको पोएट ऑफ पैट्रियोटिज्म भी कहा जाता है क्योंकि ये पैट्रियोटिज्म पर भी बहुत सारी पोएम्स लिखा करते थे। तो इनकी एक फेमस पोएम है बाजी प्रभु। ये ग्लोरीफाई करती है पैट्रियोटिज्म को। इसके अंदर आपको पैट्रियोटिक एफर्ट्स दिखाई देते हैं इनके। दोस्तों इनका एक बहुत ही फेमस वर्क है सावित्री, जो कि एक स्पिरिचुअल एपिक है जो मिल्टन के पैराडाइज लॉस्ट के बराबर में रखा जाता है। वर्क को मैग्नम ओपस भी कहा जाता है, एक फिलोसॉफिकल एपिक, क्योंकि इसको लिखने में काफ़ी टाइम लग गया था दोस्तों। तीन पार्ट्स में इसको लिखा है, लगभग 24,000 लाइंस में, चौबीस हज़ार लाइनें लिखी है और 12 बुक्स में डिवाइड किया है, जिसके अंदर 48 कैंटोज हैं और एक एपिलॉग भी है। एक से लेकर तीन बुक्स जो है वो पार्ट वन में है, चार से आठ है पार्ट टू में और नौ से बारह जो है वो है पार्ट थ्री में। अरबिंदो ने एक थ्योरी डेवलप की थी दोस्तों, ओवरहेड पोएट्री की थ्योरी, जबकि इनकी फ्यूचर पोएट्री के अंदर साइकोलॉजिकल एवोल्यूशन दिखाई देता है दोस्तों। इनकी जो फ्यूचर पोएट्री थी वो एक मंथली रिव्यू आर्या में पब्लिश हुई थी 32 इंस्टॉलमेंट्स में, बत्तीस इंस्टॉलमेंट्स में, दिसंबर 1917 से जुलाई 1920 तक। इन्होंने पाँच कंप्लीट ब्लैंक वर्ड्स में प्लेस भी लिखे हैं और छह इनकम्प्लीट प्लेस भी हैं 1891 से 1916 तक। ये उन पाँचों कंप्लीट प्लेस के नाम है दोस्तों। ये काफ़ी हद तक एलिजाबेथन प्लेस से इंस्पायर्ड थे। ये उन छह इनकम्प्लीट प्लेस के नाम है।
इन्होंने कालिदास का विक्रमोर्वशी को ट्रांसलेट किया है और भर्तृहरि का नीति शतकम ट्रांसलेट किया है। इनका एक और फ़ेमस वर्क है द लाइफ डिवाइन. दोस्तों, ये सीरियली पब्लिश हुआ था first time monthly review Arya में। इनको दो नोटेबल अवार्ड्स भी मिले हैं दोस्तों, the Bedford award for history और बटरवर्थ प्राइज फॉर लिटरेचर।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूं आपको जो कुछ भी मैंने समझाया इस वीडियो में सब कुछ समझ में आया होगा। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।